Hello friends, welcome in YourPhysicsClass. In today's class we learn electromagnetic induction. और इस वीडियो के अंदर में हम देखेंगे मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है, उसके बाद चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स, फिर Faraday's law in electromagnetic induction. तो वैसे देखा जाए मैग्नेटिक फ्लक्स ये डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है हमारे बोर्ड एग्जाम में, बट मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है ये नहीं समझा तो Electromagnetic Induction जो है वो समझ में नहीं आएगा, ठीक है, इसके लिए उसे समझना जरूरी है। अब दूसरी बात करते हैं चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज कैसे होता है, किस तरह से हम उसको चेंज करते हैं वो समझना जरूरी है, तभी आपको Faraday's Law पूरी तरह से दिमाग में उतरेगा। तो चलिए शुरू करते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स से। अगर मैं कोई एरिया यहाँ पे कंसीडर कर लेता हूँ, इस एरिया का मैग्नीट्यूड है वो है डी ए, और यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है बी, तो B is a magnetic field. तो product of magnetic field induction and area, इसको हम बोलते हैं फ्लक्स। बहुत सिंपल है, मतलब जिस भी जगह पे आप एरिया लेते हो, जैसे यहाँ पर मैंने एक बड़ा एरिया ले लिया, समझ लो एरिया यहाँ पे डी ए वन है और यहाँ मैग्नेटिक फील्ड है बी वन, तो ये हो गया आपका यहाँ का फ्लक्स, राइट। तो आप कहीं पे भी फ्लक्स ले सकते हो, यहाँ भी फ्लक्स ले सकते हो, यहाँ भी ले सकते हो, कहीं भी ले सकते हो। फ्लक्स का मतलब क्या हो गया, मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन उस जगह पे जहाँ पे आप एरिया कंसिडर कर रहे हैं, इनटू एरिया, ये बन गया आपका मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है। अब सीधे सीधे मैंने बी इंटू डी ए लिखा, ये तभी लिख सकते हैं जब बी और डी ए सेम डायरेक्शन में हो, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर बार ये सेम डायरेक्शन में ही रहे, है ना। तो कभी-कभी क्या हो जाता है, एरिया का डायरेक्शन ये रहा और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ये रहा, ऐसा भी हो सकता है। और ऐसे केस में जो भी उनके बीच में एंगल बनेगा उसके साथ में हम यहाँ लिखेंगे B D A cos theta, ऐसा लिखते हैं, जिसको आप कुछ इस प्रकार से लिख सकते हो, बी डॉट डी ए, ये हो गया आपका फ्लक्स। क्लियर। चलो ये रहा हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला। अब मैग्नेटिक फ्लक्स के फॉर्मूले में देखने के बाद में हमको पता चल रहा है कि ये जो बी वेक्टर है ना, इसके ऊपर में मैग्नेटिक फ्लक्स डिपेंड कर रहा है, बराबर है। तो पहली जो बात है जिसमें मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो सकता है वो है मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन। अब ये मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन देखना इस डायग्राम में मैं कैसे चेंज करके बता रहा हूँ। यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड अलग है, बहुत ज़्यादा है, है ना। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड और कम हो जाती है और यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड और भी कम हो जाती है, ठीक है। मैं सिंबॉलिक तरीके से इसको छोटा बड़ा करके बता रहा हूँ। अगर मैं एरिया यहाँ पे चूज करता हूँ तो मैग्नेटिक फ्लक्स कम है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड कम होने की वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो जाएगा। लेकिन अगर मैं एरिया यहाँ कंसिडर करता हूँ तो सेम एरिया है, देखो जो आपको सर्कल में दिख रहा है रेड सर्कल, वो सेम एरिया है, पर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्गर होने की वजह से यहाँ पे फ्लक्स ज़्यादा है और यहाँ पे फ्लक्स बहुत ज़्यादा है क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन बहुत ज़्यादा है। तो जगह जगह पर मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन चेंज हो रहा है, लेकिन एरिया वही है, तो बी जो है वो चेंज कर रहा है मैग्नेटिक फ्लक्स को।
ठीक है। तो अगर आप किसी मैग्नेट के पास में कॉइल लेकर आते हो या उससे दूर लेके जाते हो, जैसे मान लो ये कॉइल मैं इसके पास लेके जा रहा हूँ तो मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज हो रहा, दूर लेके जा रहा हूँ मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज हो रहा। यही बात यदि आप कॉइल के बजाय बार मैग्नेट को आगे या पीछे करते तो भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाता है, ठीक है ना। तो अब दूसरी बात जो आती है वो है हमारा एरिया डीए। अगर एरिया को कम ज़्यादा करो तो भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा। और तीसरी बात है हमारा थीटा, अगर हम एंगल को चेंज करते हैं, देखिए एरिया ये डायरेक्शन में है और बी का डायरेक्शन ये है, राइट। तो इन दो के बीच में एंगल थीटा बन गया ना। तो ये एंगल अगर और बढ़ा के 90 डिग्री कर दोगे ना ऐसा, ये डी ए का हो गया और ये बी ए का हो गया, तो ऐसी केस में क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ पर ज़ीरो मिलेगा, यहाँ पे ये वाला वैल्यू मिलेगा, राइट, और ऐसा रहने पे मैक्सिमम मिलेगा। तो भाई एंगल के ऊपर में भी मैग्नेटिक फ्लक्स डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो मैग्नेटिक फ्लक्स किन कारणों से चेंज हो रहा है आप समझ गए। चलो तो अब चलते हैं Faraday's Law की तरफ। तो चलिए चलते हैं Faraday's Law की तरफ। क्वेश्चन इसके ऊपर कुछ इस प्रकार से आ सकता है, state Faraday's law in EMI, right. तो यहाँ दो स्टेटमेंट है फैराडेज की, तो मैं यहाँ पर पहला लिखता हूँ फर्स्ट लॉ, जो पहला स्टेटमेंट है जिसको हम फर्स्ट लॉ बोलते हैं, फैराडेज फर्स्ट लॉ। ये लॉ कहता है जब कभी whenever change in magnetic flux जो बदलने वाला है, लिंक विथ कॉइल, कॉइल लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, क्लोज सर्किट भी लिख सकते हो आप, कॉइल के साथ जब लिंक हो जाता है तो क्या हो जाता है, and induce EMF, induce EMF is generated in the coil. तो ये स्टेटमेंट आपको बता रहा है जब कभी चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स किसी कॉइल के संपर्क में आता है तो उस कॉइल में इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो जाता है, बरोबर है। पर यहाँ पे ये नहीं बता रहा है कि कितना जनरेट हो रहा है। तो इस स्टेटमेंट को हम बोलेंगे क्वालिटेटिव स्टेटमेंट। क्वालिटेटिव का मतलब है ये सिर्फ और सिर्फ जानकारी दे रहा है कि इंड्यूस ईएमएफ कैसे जनरेट होता है, इसके अलावा और कुछ नहीं, ठीक है। चलो अब चलते हैं आगे में सेकंड लॉ की तरफ। सेकंड लॉ का स्टेटमेंट हम ऐसा बोलेंगे कि जो मैग्नीट्यूड है, ईएमएफ जो जनरेट हो रहा है ना, उसका मैग्नीट्यूड डिपेंड कर रहा है rate of change of magnetic flux link with the coil के साथ में। तो इस लॉ को हम ऐसा लिखते हैं, the magnitude of induce EMF produced in the coil is directly proportional to rate of change of rate of change of magnetic flux link with the coil.
चलिए देखो ये स्टेटमेंट है। अब इस स्टेटमेंट को हम थोड़ा समझ लेते हैं। ये कह रहे हैं कि जो इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो रहा है, इंड्यूस ईएमएफ कैसे डिनोट कर रहे हैं आप, ई से डिनोट कर रहे हैं, और produced in the coil is directly proportional बोले तो प्रोपोर्शनलिटी का सिंबल दे दिया, किसको, rate of change of magnetic flux. ठीक है भाई, ये आपका rate of change of magnetic flux हो गया, हो गया, क्लियर है। अब इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को मैं हटा देता हूँ, तो मुझे कुछ ना कुछ कांस्टेंट डालना पड़ेगा यहाँ पे। चलिए डाल दिया मैं ये कांस्टेंट। अब कांस्टेंट की वैल्यू क्या है इन एसआई यूनिट, अगर मैं फ्लक्स को और टाइम को एसआई यूनिट में लेता हूँ या किसी भी एक सिस्टम में लेता हूँ तो अल्टीमेटली मेरा के क्या हो जाता है, वन हो जाता है। एसआई सिस्टम में के का वैल्यू वन बन जा रहा है, तो इसका मतलब ई इज इक्वल टू बन रहा है D D phi by D T, ऐसा। तो ये हमारा स्टेटमेंट हो जाता है यहाँ पर, ठीक है, Faraday's Law वाला। अब अगर मेरे पास में एक सिंगल टर्न है तो ये लॉ लागू है, है ना, लेकिन मेरे कॉइल में ढेर सारे टर्न्स है, ऐसे बहुत सारे टर्न्स है, एन नंबर ऑफ टर्न्स अगर मेरे पास में कॉइल में है तो for N number of turns क्या होगा, फॉर एन टर्न्स ये ई बन जाएगा मेरा N times D phi by D T. इस तरह से ये रूल कुछ इस प्रकार से बन जाता है, ठीक है। अभी जो रूल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि जैसे नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ते जाएँगे मेरा फ्लक्स इंक्रीज होते जाएगा, है ना। तो कैसे, देखो यहाँ पर अगर मेरे पास में फ्लक्स है, मान लो एक सिंगल टर्न जो है उसका फ्लक्स मेरे पास फाई है, ओके, सो फाई क्या हो गया, flux associated with single turn, coil के सिंगल टर्न की वजह से जो फ्लक्स मिल रहा है वो फाई है। And if there are N turns, okay, तो कितने होंगे, फॉर एन टर्न्स मेरा नया फ्लक्स क्या बनेगा, न्यू फ्लक्स बन जाएगा phi dash is equal to N times phi, right. इस तरह के इस रूल को जब फाई की वैल्यू आप यहाँ पे डाल दोगे तो ये नया जो आपका ईएमएफ बनने वाला है वो कुछ इस प्रकार से बनेगा, N times D phi by D T, इस तरह से ये बन जाएगा। इसे कहते हैं फ्लक्स रूल। ये एक मार्क के लिए सवाल आ सकता है, ओनली सेपरेट फ्लक्स रूल का। तो ये फ्लक्स रूल है, तो आप कहाँ से कहाँ लिखने वाले हो, तो ध्यान, ध्यान से देखिए, ये वाला जो पार्ट है आपका ये फ्लक्स रूल के लिए रहेगा, तो इसके ऊपर आपका एक मार्क चला आएगा। और जो फैराडे लॉ आपको पूछेंगे, बराबर है, स्टेटमेंट आपको पूछेंगे, तो ये एक स्टेटमेंट और ये एक स्टेटमेंट, मात्र इतना लिख लिया तो आपको एक मार्क मिल जाएगा।
ठीक है। और अगर आपको ऐसा बोले कि state Faraday's law of electromagnetic induction या स्टेट एंड एक्सप्लेन अगर पूछते हैं तो एक्सप्लेन बोले तो आप यहाँ तक आ सकते हो, यहाँ तक स्टेट एंड एक्सप्लेन बोले तो। लेकिन सिर्फ अगर स्टेट बोले तो दो स्टेटमेंट लिख लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप ये वाला स्टेटमेंट लिख लो, आपका काम हो जाएगा, आपको एक ही मार्क मिल रहे, इससे ज़्यादा हम नहीं लिखेंगे, ठीक है।